हेलो दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको गठिया या फिर जोड़ों के दर्द का इलाज बताएंगे, जिनका प्रयोग करके आप अपने लिए फायदा उठा सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे प्लीज हमारी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। तो चलिए जानते हैं गठिया और जोड़ों के दर्द के लक्षण जान लेते हैं पहले। दोस्तों, संसार के लगभग सभी देशों में इस रोग को एक प्रधान समस्या माना गया है। इसमें जोड़ों जैसे घुटनों का जोड़, उंगलियों का जोड़, इन सब जोड़ों में सूजन पैदा हो जाती है और चलने फिरने में दर्द होने लगता है। दोस्तों, धीरे धीरे ये दर्द इतना बढ़ जाता है कि बहुत ही असहनीय हो जाता है। व्यक्ति को हरदम अपना दर्द ही दिखाई देता रहता है, वो कुछ भी काम करने के लायक नहीं रहता। दोस्तों, जोड़ों के दर्द के अनेक कारण हो सकते हैं, इसलिए इन रोगों को कई श्रेणियों में बांटा गया है, जैसे कि प्रमाणित जीवाणुओं द्वारा उत्पन्न जोड़ों का दर्द, अप्रमाणित जीवाणुओं द्वारा उत्पन्न जोड़ों का दर्द, बढ़ती हुई आयु के कारण उत्पन्न जोड़ों का दर्द और अगर जोड़ों में चोट लग जाए तो उससे उत्पन्न हुआ दर्द, दवाओं के विषाक्त परिणामों द्वारा उत्पन्न जोड़ों के दर्द, शरीर की कोई भी बीमारी हो उससे उत्पन्न जोड़ों का दर्द और भी कई कारण हो सकते हैं इन जोड़ों के दर्द के। दोस्तों, गठिया और जोड़ों का दर्द अधिकतर खाने पीने के असंयम से उत्पन्न होता है। कभी-कभी ये रोग पैतृक भी होता है। ये रोग प्रत्येक अवस्था में हो सकता है, यहाँ तक कि बच्चों को भी हो सकता है ये रोग, परंतु अधिकतर प्रौढ़ावस्था के बाद ही ये शुरू होता है। लेकिन आजकल तो देखा जा रहा है कि जो बीमारियां कभी 50 साल के बाद लगती थी वो बीमारियां बच्चों को लग रही हैं। इसलिए ये कहा नहीं जा सकता कि इन बीमारियों से कौन-कौन बच रहा है और कौन नहीं। दोस्तों, अब हम आपको इसके उपचार बताते हैं। गठिया के रोगी को सर्दी से बचना बहुत ही जरूरी है। गीली सीली धरती और ओस में ये व्यक्ति ना सोए। हर प्रकार के कब्ज और बादी करने वाले पदार्थों और खट्टी चीजों को खाने में परहेज करे। मांस ना खाएं और शराब भी ना पिएं। पाचन शक्ति को अपने ठीक रखें और कब्ज तो बिल्कुल भी ना होने दे, क्योंकि इनके कारण हमारे शरीर में अनेक बीमारियां उत्पन्न हो जाती हैं, जिनमें से गठिया रोग भी एक है। दोस्तों, आइए बताते हैं आपको इलाज क्या-क्या करना है। दोस्तों, आक के पत्ते से आप इसका इलाज कर सकते हैं। आक के पत्ते गर्म करके बांधने से गठिया का दर्द दूर हो जाता है। जहाँ भी आपको दर्द है, आपने आक का पत्ता गर्म कर लेना है, उस पे तेल वगैरह लगा लेना है, सरसों का लगाएं या फिर कोई और तेल लगा सकते हैं। उसको गठिया की जगह पर बांध लें। कुछ ही दिनों के प्रयोग से आपकी गठिया ठीक हो जाएगी। दोस्तों, इसके लिए आप बिनोलों को भी यूज कर सकते हैं। बिनोलों को कूटकर थोड़े पानी में उबालकर इसके बाद हल्का गर्म जोड़ों पर बांधे, दर्द दूर हो जाएगा। दोस्तों, अरंडी का नाम तो आपने सुना ही होगा।
अरंडी की जड़ एक किलो लेकर आठ किलो पानी में उबालकर जब दो किलो रह जाए, इसको मलकर छान लें। अब इसमें arandi ka tel आधा सेर मिलाकर पकाएं, यहाँ तक कि पानी जलकर सिर्फ तेल रह जाए। इस तेल को साफ करके रखें। गठिया का दर्द हो अथवा कमर का दर्द, इसमें आपने इस तेल की मालिश करनी है, आपको बहुत जल्दी आराम मिल जाएगा। दोस्तों, अरंडी की जड़ आपको किसी भी पंसारी की दुकान से इजीली मिल जाएगी। दोस्तों, इसके लिए आप असगंध का यूज कर सकते हैं। असगंध की जड़ चार तोला, सौंठ दो तोला, दोनों को पीसकर बराबर चीनी मिलाएं और चार चार माशे सुबह और शाम खाएं। इससे भी आपका जो गठिया है वो ठीक हो जाएगा। दोस्तों, इसके लिए आप अमरूद के पत्तों को भी यूज में ला सकते हैं। अमरूद के पत्तों को कूटकर इसकी लुगदी बना लें और गठिया की सूजन पर लेप करें। सूजन आपकी दूर हो जाएगी और धीरे धीरे दर्द भी समाप्त हो जाएगा। दोस्तों, आप अरंडी के बीजों का भी प्रयोग कर सकते हैं। अरंडी के बीज और सौंठ पाँच पाँच तोले लेकर अलग अलग पीस लें। सबसे पहले अरंडी के बीज को थोड़े से शुद्ध देसी घी में भून लें। जब आपके बीज अच्छे से भून जाएं तो आपने इसको एक लीटर दूध में पकाना है, जब तक कि ये खोया ना बन जाए। अब इसमें चीनी मिलाकर रख लें। हर रोज दो तीन तोला खाएं। गठिया और कमर के दर्द के लिए ये बहुत ही उपयोगी औषधि है। दोस्तों, आप इसके लिए धतूरा, आक, अरंडी और थुअर चारों चीजों का भी प्रयोग कर सकते हैं। इन चारों के पत्ते आधा आधा पाव लेकर कूट लें अच्छे से। उनका पानी निचोड़कर उनके बराबर तिलों का तेल मिलाकर आग पर पका लें, जब तक कि पानी जलकर सिर्फ तेल ना रह जाए। इस गुनगुने तेल की मालिश करके ऊपर से रुई गर्म करके बांध लें। गठिया के लिए ये अत्यंत ही लाभदायक औषधि है। तो दोस्तों, ये थे कुछ उपचार गठिया को दूर करने के। गठिया हो चाहे जोड़ों का दर्द, आपका इससे बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों, आपको हमारी वीडियो कैसी लगी? अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना और साथ में हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करना और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकन है उसे भी दबा देना ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों।